सहारा इंडिया में अपना जमा धन वापस के लिए लंबे समय से मांग कर रहे निवेशकों ने शनिवार को यूपी की राजधानी लखनाव पहुच कर विरोत प्रदर्शन किया यह प्रदर्शन सहारा में जमा धन वापस लोटाओ समीती के नेतरत में किया गया समीती के अध्यक्ष विरेन्वि सिंग सोलंकी ने बताया कि हमें सहारा की तरफ से तीन महीने में पैसे लोटाने का अर्सवाशन मिला है समीती के अध्यक्ष सोलंकी ने बताया कि हमने रतलाम जिले में जिलाइस्तर पर विरोध किया था जिसके बाद जिले भर से सहारा इंडिया के मालेक सुबृत रॉय वे कंपनी के डाइरेक्टर के खिलाफ कई मामले दर्च किये गए जिसकी गिरफतारी की मांग हमने जिलास्तर से की लेकिन प्रसाशन उन्हें गिरफतार करने में नाकाम्याब साबित हुआ आज संघर्ष समीती के सभी सदस्र निवेशकों के साथ सैकडों की संख्या में लखनव पहुचे हैं जहां सहारा प्रवक सुवरत राय के बंगले का घिराफ कर पुलिस प्रसाशन से गिरफतारी की मांग करनी थी लेकिन लखनव पुलिस ने बीच रास्ते में रोक लिया है पुलिस सुबरत राय को ग्रफतार करने की वजह निवेशकों को ग्रफतार कर रही है इस बरान समीती के अध्यक्ष वीरेनर सिंग सोलंकी को चोट भी आई है पर उसके बाद पर चलेंगे कि अध्यक्राइब करेंगे कि अध्यक्राइब आई है इस बाद बत्रियों के आग ते सब्सक्राइब पालू में नी पड़ेगा आप समझो तो सिवाद को आप आप इस प्रेपर में खबर साटेंगे के लाकों का घोटाला कर दिया कि अध्यक्राइब आप इस अध्यक्राइब आप इस प्रकाइब आप आप दो जाएगे यहां अभी जोजारों किया है यह जंगर्मार राष्ट्रकान किया है इस कि यह जोड़ों क करोंचर हैं अ घ्रकाइब कि और आप हुआए है एक नाला लगाएंगे? लाठी दंडा खाएंगे अब कैसे लेकर जाएंगे?